कल के दिन हम लोगों ने ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन से पहले फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन जो थी उसकी मार्किंग कंप्लीट कर ली थी। तो अभी ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन से इसकी मार्किंग को वापस से शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो देखो भाई यहीं पर है, ये ये बन गया आपका question number one. Question number one आपका यहाँ से आज की मार्किंग में क्या बन गया कि what is zero order reaction, ठीक है। तो अगर ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन के बारे में पूछा जाए तो ऊपर में जो तुम लोगों को डिफाइन मार्क करके दिया है ये वन मार्क के लिए लिख दोगे, दैट्स ऑल। अच्छा, और उसके बाद ये चीज़ इस डिफाइन को लिखने के बाद ये ज़रूर लिख देना कि that is rate is equals to K times the concentration of A, A raise to the power zero, और वहाँ पे लिख देना कि वेयर ए इज रिएक्टेंट, ऐसा लिख देना, बराबर, ठीक है, डन। अच्छा, अब उसके बाद और क्वेश्चंस में आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू में आपसे पूछा जाएगा व्हाट इज या what are units of rate constant of zero order reaction. एक जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए उसकी यूनिट्स क्या है, ठीक है। अब देखो अगर ये क्वेश्चन एमसीक्यू के लिए आता है तो आप डायरेक्ट ये लिख देंगे। अगर मान लेते हैं क्वेश्चन ये आ गया आपको कि डिराइव करो, मतलब डिराइव यानी कि आप ये करके दिखाओ कि कैसे उसकी unit mole decimetre cube inverse T की पावर माइनस वन आती है, तो ऐसे में फिर आप क्या लिखोगे? ऐसे में यहाँ से आंसर के लिखने का तरीका ऐसा रखना कि फॉर ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन, ऐसा लिखना कि फॉर ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन यहाँ से शुरू करना, ठीक है, और यहाँ पे ख़त्म करना, ये हो गया पहला पॉइंट। उसके बाद यहाँ से शुरू करना और यहाँ पे ख़त्म करना, ये हो गया उसका पॉइंट नंबर बी, ठीक है। और उसके अलावा पॉइंट नंबर सी में ये लिखना कि जो ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन का रेट कांस्टेंट होता है उसकी वही यूनिट होती है जो रेट की होती है, मतलब रेट कांस्टेंट और रेट दोनों की यूनिट सेम हो जाती है किसके केस में, ज़ीरो ऑर्डर। बट इसको लिखने की नीड नहीं है, इस पर्टिकुलर पॉइंट को अपने नोट्स में लिखोगे। नोट्स का मतलब क्या होता है कि जब तुम्हारी पूरी क्वेश्चन आंसर्स कॉपी में लिखकर हो जाए आज की मार्किंग के बाद, तो हेडिंग देना एक नोट्स और उस नोट्स में ये पहला पॉइंट बना लेना। ये पर्टिकुलर पॉइंट आपको ट्रू और फॉल्स के लिए पूछा जा सकता है, या इससे रिलेटेड आपको एमसीक्यू आ सकता है। कल को बोल देगा कि एक पर्टिकुलर रिएक्शन है उसका रेट बराबर इतना विथ यूनिट देगा, फिर आपको बोल देगा आपके पास उसी सेम रिएक्शन का रेट कांस्टेंट इतना है विथ यूनिट दे देगा, बराबर। और पूछेगा कि बताओ ऑर्डर क्या है। तो ऐसे में आपको बस एक ही बात ध्यान में रखनी है कि अगर रेट की यूनिट, ठीक है, अगर यूनिट किस चीज़ की, रेट की, और अगर मान लेते हैं यूनिट किसकी, आपके के की, यानी कि रेट कांस्टेंट की, अगर दोनों सेम है तो इसका मतलब वो रिएक्शन किसको रिजेंबल करती है, जीरो ऑर्डर को रिजेंबल करती है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे सीधा सीधा पूछ लेंगे, बराबर। So this is our question number two. तो दो क्वेश्चन हमने मार्क कर लिए, क्वेश्चन नंबर वन और ये हम लोगों का क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर तीन में आपसे ये पूछेगा कि what is integrated rate law, या डिराइव बोल देगा लेट से, ठीक है, derive integrated rate law for zero order reaction, ठीक है। अगर ऐसा बोले तो देखो पॉइंट नंबर ए में क्या लिखना है, आपको डिफाइन लिखना है, जो कि मैंने ऊपर मार्क करवाया, और पॉइंट नंबर बी मैं आप मार्क करवाना शुरू कर रही हूँ। अगर कभी भी किसी भी चीज़ का डेरिवेशन बोलता है ना, तो सबसे पहले उस चीज़ को डिफाइन कर लिया करो, फिर डेरिवेशन शुरू किया करो। तो पॉइंट नंबर बी में आप पहले ऐसे हेडिंग देना डेरिवेशन, और फिर हम लोग डेरिवेशन क्या सब पार्ट्स बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से लेकर ये ऐसा लिखना कि कंसीडर, कंसीडर के बाद लिखना comma a zero order reaction, ठीक है, consider a zero order reaction A से लेकर पी, तो ये बना लेना अपना एक पॉइंट, बराबर। बी के सब पार्ट्स बना रहे हैं, बी के हम क्या बना रहे हैं, सब पार्ट्स बना रहे हैं, तो ये बन गया पॉइंट नंबर वन। उसके बाद लिखना ऑल्सो, ऑल्सो को अपना पॉइंट नंबर टू बनाना, और ऑल्सो से जो लिखना शुरू करोगे ये के पे रुकना, ठीक है। अच्छा ऊपर, अच्छा ये हो गया, ओके। और उसके बाद फिर लिखना पॉइंट नंबर तीन में ये देयरफॉर डालकर D A by D T equal to minus K D T. उसके बाद पॉइंट नंबर चार में क्या लिखोगे, पॉइंट नंबर चार डायरेक्ट ये इंटीग्रेशन से शुरू करना, बाकी सब लिखने की ज़रूरत नहीं है बीच की। और इंटीग्रेट करना, खैर ये सब तो मैंने आपको बताया है, तुम चाहो तो इंटीग्रेशन की पूरी स्टेप्स दिखा सकते हो, अदरवाइज नहीं दिखाना चाहते हो तो डायरेक्टली तुम ये पॉइंट नंबर पाँच बना लेना, इसको पॉइंट नंबर छः बना लेना और लिख देना कि the above expression is the integrated rate law for a zero order reaction. और अगर ये क्वेश्चन आया कि derive integrated rate law for a zero order reaction, ठीक है, अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो इसके साथ आपको पॉइंट नंबर सेवन में ग्राफ भी बनाना है। मैं देख ले, ले देख लेती हूँ एक बार कि तुम्हारी टेक्स्ट बुक में ग्राफ है कि नहीं है जीरो ऑर्डर के लिए। अगर है तो मैं बता देती हूँ कि उनमें से कौन सा ग्राफ बनाना होगा, वो ग्राफ आप ड्रॉ करिएगा। तो ग्राफ किधर है भैया, ये वाला ग्राफ बना लेना, ठीक है। ये वाला ग्राफ किसके साथ बना लेना, इंटीग्रेटेड वाले के साथ।
अच्छा आ, हाँ ठीक है दैट्स ऑल इस ग्राफ को बना लेना। इस ग्राफ को एक्सप्लेन करने की नीड नहीं है कि मैडम यहाँ पे ये बराबर इतना, ये बराबर इतना, बस ड्रॉ कर देना, बात खत्म हो जाएगी। ठीक है? अच्छा उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन तुमसे ये पूछा जा सकता है कि सबसे पहले तो यही पूछ लेगा डिफाइन हाफ़ लाइफ तो हाफ़ लाइफ को जो हमने कल डिफाइन किया था, वही सेम डिफाइन आप यहाँ पे भी लिख देना। और उसके बाद पूछेगा कि एंड डिराइव एक्सप्रेशन ठीक है and derive expression for the half life of a zero order reaction ठीक है, अगर आपके पास कोई ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन है तो उस ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए आप इसको डिराइव करिए। तो पहले जो ए पॉइंट है, उसमें आप हाफ़ लाइफ को डिफाइन कर देंगे। ठीक है पॉइंट नंबर बी में मैं बता दूँ तुम्हें क्या लिखना है। पॉइंट नंबर बी में ये लिखना, द इंटीग्रेटेड, ठीक है, the integrated expression for zero order reaction is, ऐसा लिख देना। और वो इंटीग्रेटेड एक्सप्रेशन क्या लिखोगे? इंटीग्रेटेड एक्सप्रेशन लिखोगे K T is equals to A T minus A naught. ये point number B. Point number C में लिखना ये, पॉइंट नंबर डी में ये लिखना ये, ठीक है, पॉइंट नंबर डी में लिखना ये, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे इसके पहले लिख देना पुट, और पॉइंट नंबर ई में लिखना यहाँ से लेके यहाँ तक, और पॉइंट नंबर एफ में लिख देना देयरफॉर डालकर ये, और उसके बाद पॉइंट नंबर जी में ये लिख देना कि इस एक्सप्रेशन से समझ में आता है कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए हाफ लाइफ आपके क्या कहते हैं, एक मिनट, इनवर्सली डायरेक्टली डिपेंड करती है इनिशियली इनिशियल कंसंट्रेशन पर। This will be a point number G. तो इस जी पॉइंट में तुम्हारा आंसर खत्म। और वो डिपेंड करती है और डायरेक्टली डिपेंड करती है। देख लेती हूँ कि तुम्हारी बुक में इस हाफ लाइफ को लेकर कोई ग्राफ है, कोई ग्राफ नहीं है। चलो खैर, तुम्हारी जो पुरानी सिलेबस की जो बुक हुआ करती थी ना, उसमें जीरो ऑर्डर के लिए भी बहुत सारे ग्राफ्स होते थे, जिस तरीके से फर्स्ट ऑर्डर के लिए होते थे। खैर अब यहाँ पर नहीं है तो नहीं है, हमें भी टेंशन नहीं लेनी है, है ना। बट ये कैसे डिपेंड करती है? ये डायरेक्टली डिपेंड करती है। कैसे डिपेंड करती है? डायरेक्टली डिपेंड करती है। अगर तुम चाहो इसका ग्राफ बनाना तो इसका ग्राफ बना सकते हो। वाई एक्सिस पे टी हाफ को ले लेना और एक्स एक्सिस पे कंसंट्रेशन को ले लेना, दैट इज ए, और उसके बाद वो इनिशियल कंसंट्रेशन पे डिपेंड करेगी, तो ग्राफ किस तरीके का बनेगा, ऐसा कुछ बना लेना, खत्म। ठीक है, so this is your question number चार। अच्छा, क्वेश्चन नंबर पाँच में आते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच ये आएगा कि, अच्छा कलर चेंज कर लेते हैं, बहुत पिंकी पिंकी हो गया है, ब्लू कलर ले लेते हैं कि आ, वो नहीं रुको, write graphical representation of zero order reaction, ये क्वेश्चन बन गया। अब देखो जिस तरीके से कल फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में I think four to five graphs थे, यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही ग्राफ है, तो ये हार्डली क्वेश्चन टू मार्क्स के लिए आएगा या फिर वन मार्क के लिए आएगा। अगर आता है तो उसमें क्या लिखना, पहला पॉइंट मैं बता देती हूँ क्या लिखोगे। पहला पॉइंट लिखोगे The integrated expression, ठीक है, for zero order reaction is, कि अगर आपके पास कोई एक जीरो ऑर्डर रिएक्शन है तो उसका इंटीग्रेटेड एक्सप्रेशन है ये, ठीक है। ये पॉइंट नंबर बी में लिखना, ये पॉइंट नंबर बी में लिखना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद पॉइंट नंबर आपका ये लिखना, यहाँ से लेके यहाँ तक, point number C. Point number D में ग्राफ बना लेना, ठीक है। पॉइंट नंबर डी में क्या बना लेना, ग्राफ। और ग्राफ बना लेने के बाद उसके नीचे लिखना slope is equals to minus K, ये पॉइंट नंबर ई बनाना। पॉइंट नंबर एफ में लिखना वाई इंटरसेप्ट, वाई इंटरसेप्ट, ये पॉइंट नंबर एफ बनेगा, Y intercept equal to A naught, ये लिख देना, खत्म। तो अगर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जीरो ऑर्डर के लिए पूछा जाता है तो इस तरीके से, this will be a question number five, ठीक है, एक ही ग्राफ है इसमें। अच्छा, फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर छः आपसे इस तरीके से पूछ लेगा कि what is zero order reaction, मतलब सबसे पहले आप जीरो ऑर्डर रिएक्शन को डिफाइन करिए, ठीक है, और उसके बाद बोल देगा and write examples of it, examples बता दीजिए, ठीक है। तो हो सकता है कल कोई जो एग्जाम्पल्स है वो डायरेक्टली एमसीक्यू में भी आ जाए कि ये फलाना एग्जाम्पल है, बताइए फर्स्ट ऑर्डर के हैं कि बताइए जीरो ऑर्डर के हैं। तो खैर दो ही एग्जाम्पल्स हैं, उन दो एग्जाम्पल्स में देखो डिफाइन वाला पार्ट तो मैं आपको ऑलरेडी ऊपर मार्क करा चुकी हूँ, तो वही डिफाइन पहले पॉइंट नंबर ए में लिख देना, वो डिफाइन कर लेना पहले पॉइंट में। पॉइंट नंबर बी की हेडिंग डाल देना एग्जाम्पल्स, और उसके सब पॉइंट्स बनाना। तो सब पॉइंट्स में ये लिख देना decomposition of ammonia on platinum metal, खत्म। ये क्वेश्चन कभी भी तुम्हें वन मार्क या टू मार्क से ज़्यादा के लिए नहीं आएगा, बस इतना लिख देना। और ये रिएक्शन भी लिख देना, क्योंकि अमोनिया की रिएक्शन तो मेरे हिसाब से हर स्टूडेंट को रटी हुई होती है, और अपने आंसर को ओवर कर देना, पूरा एक्सप्लेन मत करना इसको, ठीक है, बिल्कुल मत करना, ठीक है ना। अच्छा चलो ठीक है। और अच्छा और भी मैं बताती हूँ। सेकंड एग्जाम्पल ये लिख देना, जैसे डिकम्पोजिशन ऑफ अमोनिया है, राइट, तो वैसे आप प्लेटिनम सरफेस पर, तो ये पी एच थ्री को हम लोग कहते हैं फॉस्फीन, इस पी एच थ्री को हम लोग क्या कहते हैं, फॉस्फीन। फॉस्फीन का जो डिकम्पोजिशन होता है लेकिन टंगस्टन की सरफेस पे, वो भी हाई प्रेशर पर, तो ये भी बेसिकली किसका एग्जाम्पल है, जीरो ऑर्डर का। ये एग्जाम्पल नंबर टू। फिर डिकम्पोजिशन ऑफ नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, in the presence of platinum as a catalyst, और ये रिएक्शन, ये आपका example number. No need to explain examples, question में सिर्फ एग्जाम्पल पूछा, आपने एग्जाम्पल बता दिया, उसको एक्सप्लेन नहीं करना, ठीक है, बस उतना काफ़ी है। तो ये अभी देखो डिपेंड करता है, क्वेश्चन अगर टू मार्क्स का है तो एक मार्क तो डिफाइन में ही, आप जो डिफाइन लिखोगे उसी मार्क्स में आ जाएगा, अगर डिफाइन पूछा है तो, अगर डिफाइन पूछा है तो। और उसके बाद दो एग्जाम्पल्स लिख देना, वो सफिशिएंट है। बट अगर सिर्फ क्वेश्चन इतना ही आया, सिर्फ इतना क्वेश्चन आया कि राइट डाउन एग्जाम्पल्स, तो गधे जैसे एक एग्जाम्पल लिख के नहीं आना, फिर उस केस में आप तीनों ही एग्जाम्पल लिखना, ठीक है।
अच्छा और ये जो ऊपर का पैराग्राफ है, ये जो metal surface get completely covered वगैरह वगैरह, इससे क्या कोई क्वेश्चन क्रिएट नहीं किया जा सकता? आ, हम्म, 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 किया तो जा सकता है but I don't think that is important इसीलिए मैं खैर उसको मार्क नहीं करवा रही हूँ। और उसके बाद शुरू हो जाती है सूडो फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन ये पर्टिकुलर क्वेश्चन तो बोर्ड एग्जाम्स में मेरे हिसाब से टेन टू फिफ्टीन टाइम से ऑलरेडी पूछा जा चुका है। बोर्ड्स वालों के लिए स्पेशली Maharashtra स्टेट बोर्ड वालों के लिए तो भैया पता नहीं उनको इसमें कौन सी चाशनी दिखती है, ये उन लोगों को बहुत ही पसंद है, ये सूडो फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन पता है इसका क्वेश्चन कैसे पूछते हैं? What is pseudo first order reaction and explain it with the help of an example ये इस तरीके से वो पूछ लेते हैं तुमको चीज़ें। तो खैर, अगर वो उस तरीके से पूछता है तो भी हम रेडी हैं, है ना? तो सबसे पहले सूडो फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का डिफाइन तो यहाँ से लेके यहाँ तक, ये बेसिकली क्वेश्चन नंबर कौन सा क्वेश्चन नंबर है यार ये हम लोगों का? सातवां। मैं क्वेश्चन नंबर सेवन वगैरह पता है इसलिए इतने बारीकी से लिखा कर दे रही हूँ ताकि तुम में से कई लोग पता है वो करते हैं घपला। पंद्रह क्वेश्चन है तो आठ लिख लेंगे, बारह लिख लेंगे, नहीं मैडम बारह ही तो थे। तो उन लोगों के लिए मैं क्वेश्चन नंबर एग्जैक्टली मार्क करके दे रही हूँ कि अच्छा अब तुम करो चीटिंग। खैर क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे ये पूछ लिया जाएगा define pseudo reaction pseudo first order reaction pseudo सिर्फ़ फ़र्स्ट ऑर्डर होती है, ऐसा नहीं होता है, और भी दूसरे ऑर्डर की रिएक्शंस भी सूडो हो सकती हैं बट हमारा सिलेबस हमको सिर्फ़ सूडो फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन पढ़ना ही परमिट करता है और कुछ भी नहीं करता है, ठीक है? तो ये आपका define that will be a question number seven अब देखो क्वेश्चन नंबर एट जो कई बार बोर्ड एग्ज़ाम्स में पूछा जा सक, चुका है कि डिफाइन जो आपको डिफाइन दोबारा करना पड़ेगा pseudo first order reaction and explain it and give examples and give examples ये ऐसे आया है। तो पहला पॉइंट तो देखो डिफाइन में ही चला जाएगा, जो मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। पॉइंट नंबर बी में हेडिंग दे देना एग्जाम्पल्स और एग्ज़ाम्पल लिखना शुरू करना। तो ज़्यादा हम लोगों को भर भर के एग्ज़ाम्पल नहीं लिखना है, क्योंकि एक्सप्लेन नहीं बोला है। अगर एक्सप्लेन बोलता तो मैं एक्सप्लेन करती, अभी एक्सप्लेन नहीं बोला है ना। मैं एक और क्वेश्चन फ्रेम करके दूँगी क्वेश्चन नंबर नाइन जिसमें आपको एक्सप्लेन भी करना पड़ेगा। लेकिन राइट now मैंने जो क्वेश्चन आपको दिया है, उसमें एक्सप्लेन नहीं करना है तो डायरेक्ट आप एग्जाम्पल्स लिखिए। तो अगर सिर्फ़ एग्जाम्पल्स पूछना है अलॉन्ग विद डिफाइन तो मैं क्या लिखूँगी? तब मेरा जवाब क्या होगा? ठीक है तो देख लेते हैं भैया तब हमारा जवाब क्या होगा। जवाब हम लोग ये देखेंगे रुको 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 रुको। हम्म, हम्म, हम्म। ये लिख देना एग्जाम्पल में या बुक में इस बार हाँ ये हाइड्रोलिसिस और मिथाइल एसीटेट ये एग्जाम्पल नंबर वन ये रिएक्शन लिख देना और उसके बाद लिख देना ये रेट लॉ खत्म। ठीक है, खत्म हो गई कहानी। अच्छा ये रेट लॉ एक मिनट रुको।
ना ना ना, वो वाला रेट लॉ नहीं लिखना। और उसके बाद रेट लॉ ये लिखना कि रेट इज इक्वल्स टू आपका के टाइम्स ऑफ इतना, वेयर के ये पूरा का पूरा ये पिंक पार्ट, ठीक है, बराबर, ये ऐसे लिखना। और ये आपका एग्जाम्पल। और यहाँ पे ये लिखना एक्सपेक्टेड रेट लॉ। हमें ऐसा लग रहा था कि एक्सपेक्टेड रेट लॉ ये होगा, तो इनडायरेक्टली एग्जाम्पल जब लिखोगे तो ये इस ऑर्डर में होना चाहिए, पिंक लाइन, फिर एक्सपेक्टेड रेट लॉ, फिर अगेन पिंक लाइन। ये एक एग्जाम्पल हुआ, बट दूसरा एग्जाम्पल किधर है? तो एग्जाम्पल नंबर टू बेसिकली ये है, इसे कहते हैं हम लोग इन्वर्जन ऑफ केन शुगर। अब इसे इन्वर्जन क्यों कहते हैं ये मैंने पढ़ाते वक्त बताया है, तो मैं ऑब्वियसली अभी एक्सप्लेन नहीं करूंगी। तो एग्जाम्पल नंबर टू में ये लिखोगे, और एग्जाम्पल नंबर टू में ये लिखने के बाद ये रिएक्शन लिख देना अलोंग विथ नीचे एक के नीचे ग्लूकोज, एक के नीचे फ्रुक्टोज। डन, ये क्वेश्चन, ठीक है। So this is question number eight. और उसके बाद question number nine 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 के लिए जगह नहीं दिख रही है, ब्राउन पेन से मार्क करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन अगेन यही आएगा, let's say what is pseudo first order reaction, पहले तो ये आएगा। उसके बाद नेक्स्ट पूछेगा explain it with an example, मतलब एक एग्जाम्पल के साथ इसको एक्सप्लेन करिए, ठीक है। अभी तक क्या सा पूछ रहा था कि सिर्फ आप वहां पे एग्जाम्पल दीजिए, अभी पूछ रहा है कि एक्सप्लेन करिए। तो पॉइंट नंबर ए में क्या लिख दोगे, पहले तो अपना मजे से डिफाइन लिख देना, ठीक है। अच्छा है ना, तीन बार डिफाइन लिखोगे तो कम से कम याद तो हो जाएगा डिफाइन। अच्छा, पॉइंट नंबर बी की हेडिंग डालना एग्जाम्पल। अच्छा, पॉइंट नंबर बी की जब हेडिंग डाल दोगे तो अब उसके बाद देखो क्या लिखना है। पॉइंट नंबर बी की हेडिंग में ये लिखना, हाई ये जो पिंक कलर से मैं लिखवाई हूँ ना एग्जैक्टली यहाँ से लेके यहाँ तक, this will be your point number B का फर्स्ट पार्ट, मतलब सब पार्ट, ठीक है। एक्सपेक्टेड रेट लॉ, अच्छा ये आपको नहीं लिखना है क्योंकि मैंने वहां पे एक्सपेक्टेड वर्ड लिख दिया है तो स्टेटमेंट लिखने की नीड नहीं है। अच्छा, उसके बाद लिखना आ, इसका आ, फिर इसके बाद ये लिखना पॉइंट नंबर टू, बट, ठीक है, but actual rate law, actual rate law is, ठीक है, एक्चुअल रेट लॉ इज, ये हो गया आपका पॉइंट नंबर टू, ठीक है, ये लिख दिया। उसके बाद सी पॉइंट में लिखना रीजन कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। तो इसके रीजन में ये लिखोगे, जितना मैं मार्क करा रही हूँ सिर्फ उतना रीजन लिखना। Solvent water is present in large excess, ठीक है, बराबर। अच्छा, such that change in its concentration is negligible. जैसे अगर मान लेते हैं तुम्हारे बैंक में दस करोड़ रुपए और मैं उसमें से अगर एक रुपए भी निकाल लेती हूँ तो क्या तुम्हारे बैंक बैलेंस में कोई बहुत बड़ा चेंज आया?
With respect to initially कितना था, नहीं आया। बट अगर तुम्हारे बैंक बैलेंस में दस ही रुपए हैं और उसमें से भी अगर मैं एक रुपये निकाल लूँगी that is a very big change so therefore ये इसका रीज़न है है ना? तो ये कॉन्सेंट्रेशन हम लोग क्या रखेंगे? कांस्टेंट मैंने पढ़ाते वक्त ये सारी बातें डिटेल में बताई है, फिलहाल मैं इसको डिटेल में नहीं बता रही, मैं सिर्फ मार्किंग करा रही हूँ। सी ये इस तरीके से आएगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन नंबर टेन सुनो। अब क्वेश्चन नंबर टेन कैसे पूछा जाएगा कि गिव रीजन वाई हाइड्रोलिसिस, ठीक है, वाई हाइड्रोलिसिस और किसका हाइड्रोलिसिस है? मिथाइल एसीटेट, ठीक है, why hydrolysis of methyl acetate is pseudo first order reaction. मतलब इस बार उसने आप पे ये कृपा की कि इस बार वो आपको डिफाइन करने को नहीं बोल रहा है, सीधा सीधा वो ये बोल रहा है कि क्वेश्चन नंबर टेन में आप बस इतना एक्सप्लेन कर दो कि भैया कि वो सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन क्यों है। तो आपको मैंने क्या बताया, पहले आप मजे से एग्जाम्पल लिखते थे, एग्जाम्पल में आप क्या बनाते थे, पहले एग्जाम्पल की पिंक लाइन, फिर ब्लू लाइन, फिर अगेन पिंक लाइन। वो पहला पॉइंट पूरा एग्जाम्पल वाला लिख देना, बस हेडिंग मत देना एग्जाम्पल, ठीक है। ऐसा लिखना था hydrolysis of ethyl acetate is as follows. Point number B में रीजन लिख देना और आंसर खत्म कर देना, ये इस तरीके से। ये जो येलो कलर का बॉक्स है इसका आंसर है यस, यस ये भी एक सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, बस इतना याद रखो, ठीक है। वो तो खैर हमने एग्जाम्पल में याद कर ही लिया है। तो क्वेश्चन दस अभी तक हमारे पास हो गए। अब ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये क्वेश्चन तो कई, एक नहीं कई बार तो ये तीन चार बार बोर्ड एग्जाम से पूछा जा चुका है, collision theory of bimolecular reactions, ठीक है, ये कई बार पूछा जा चुका है। अम, खैर उसमें हम बाद में आते हैं, बट पहले कुछ बेसिक बेसिक डिफाइंस मार्क कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ से, अ, रुको रुको, हम्म, यहाँ से लेके यहाँ तक ये बेसिकली क्वेश्चन नंबर इलेवन बनेगा और इसका क्वेश्चन होगा डिफाइन एक्टिवेशन एनर्जी, ये डिफाइन एक्टिवेशन एनर्जी का, ठीक है। अच्छा, और उसके अलावा लेट मी चेक ना, ठीक है, हाँ, अब यहाँ पे जो सबसे स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन बनेगा फोर मार्क्स के लिए वो आएगा एक्सप्लेन या discuss whatever collision theory of bimolecular reaction. ये बेसिकली क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर बारह है। इसका आंसर कैसे दे दोगे? अब इसका आंसर आपको तीन पॉइंट्स में देना है। अब सुनो, पहला पॉइंट इसका क्या लिखोगे, मैं अभी जो डिक्टेट कर रही हूँ उसको लिखोगे अपनी कॉपी में, ठीक है। ऐसा लिखना, फॉर एनी बायोमोलिक्यूलर रिएक्शन, ठीक है, फॉर एनी रिएक्शन नहीं, फॉर एनी बायोमोलिक्यूलर रिएक्शन, रुको रुको ऐसा नहीं, रुको रुको, हम्म, फॉर एनी सक्सेसफुल, नहीं यार ये भी नहीं जम रहा, हम्म, ऐसा लिखना, according to collision theory if a reactant, ठीक है, if a reactant wants to convert into product then it must satisfy following conditions. ये इंट्रो लिखना। इंट्रो लिखने के बाद ये पॉइंट नंबर ए हो गया। इंट्रो लिखने के बाद पॉइंट, पॉइंट नंबर वन डालना, ए के बाद पॉइंट नंबर वन डालना। पहला पॉइंट की हेडिंग देना ये collision between reactant and molecule, ये ठीक है। अच्छा, और उसके बाद पॉइंट नंबर टू की हेडिंग डालना, एक्टिवेशन एनर्जी। एक्टिवेशन लिखा है वहाँ पे, तुम एक्टिवेशन एनर्जी लिखना, और एक्टिवेशन एनर्जी को डिफाइन मत करते बैठना गधे जैसे। अच्छा ठीक है, जब आप पॉइंट नंबर वन की हेडिंग दोगे कोलिजन बिटवीन रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स, ठीक है, तो सिर्फ इतना लिखना उसमें, सिर्फ इतना, ठीक है, सिर्फ इतना, बाकी वो पूरा पैराग्राफ बकवास है, फेंक दो उसको, वो नहीं लिखना। जब सेकंड पॉइंट की हेडिंग दोगे एक्टिवेशन एनर्जी, तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट लिखना, ठीक है, बस इतना। फिर उसके बाद तीसरी कंडीशन भी तो है ना, तीसरी कंडीशन क्या होती है कि प्रॉपर ओरिएंटेशन होना चाहिए, तो तीसरी कंडीशन ये देना ओरिएंटेशन ऑफ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, ठीक है। अच्छा, और उसमें आप पॉइंट क्या लिखोगे कि ये पॉइंट तो खैर लिखना ही है कि सिर्फ टकराने से और सिर्फ एक्टिवेशन एनर्जी हो जाने से रिएक्शन कंप्लीट नहीं हो जाती। कई रिएक्शन हो सकती हैं जो हो रही होंगी वो सिंपल वाली होंगी, बट कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए, ठीक है, उनकी प्रॉपर तरीके से ओरिएंटेशन भी होनी चाहिए। ये जितना भी मैं ये मार्क कर रही हूँ ब्राउन कलर से बराबर, ये आपको लिखना है। अच्छा, उसके बाद फिर जो मार्क नहीं कर रही हूँ वो नहीं लिखना है, ये लिखना कंसीडर ए प्लस सी, ये इतना इतना बना रहा है, ठीक है। और उसके बाद ये पॉइंट नंबर वन डालना और फिर ये डायग्राम ड्रॉ करना, ठीक है, और उस डायग्राम के नीचे लिख देना, आ, एक मिनट, ठीक है, इम्प्रॉपर ओरिएंटेशन, बस इतना लिख देना। ये समझाने की ज़रूरत नहीं है कि वो क्यों इम्प्रॉपर ओरिएंटेशन है, बस उतना लिख देना इम्प्रॉपर ओरिएंटेशन। फिर उसके बाद पॉइंट नंबर टू डालना, फिर ये पूरा का पूरा डायग्राम बना लेना और उसके बाद लिखना प्रॉपर ओरिएंटेशन, बस खत्म, ठीक है। तो ये पॉइंट नंबर तीन की भी हमने हेडिंग दे दी, बस खत्म, ठीक है। और उसके अलावा आ, रुको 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 रुको, ठीक है, अब ये ए पॉइंट के हमने तीन सब पॉइंट्स बनाए थे, राइट। अब point number B collision theory में ये लिखोगे, point number B collision theory में ये लिखोगे, क्योंकि वो तो हम जो लिख रहे थे वो तो पॉइंट नंबर ए के सब पार्ट्स लिख रहे थे ना, तो अभी पॉइंट नंबर ए के सब पार्ट्स खत्म हो गए और अभी हमें पॉइंट नंबर बी बताना है कि भैया मैं ये कहना चाह रही हूँ। तो पॉइंट नंबर बी में आपको ये लिखना है। दो मिनट, आई थिंक ये डिस्चार्ज हो गया है, इसको एक दस सेकंड रुको, चार्ज हो जाएगा। ठीक है, पॉइंट नंबर बी में आ जाते हैं। और, अ, हम्म, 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 ये as a result only a few collisions leads to a product, ये आपका पॉइंट नंबर बी में आएगा। और पॉइंट नंबर सी मुझे तुम्हें बताना था, ठीक है, बस ये इतना ख़त्म कर देना, ठीक है, बस डन, ये तुम्हारा है। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात कर रही हूँ, ये वाला पॉइंट थोड़ा मार्क करके रखो। A fraction of molecules that possess energy greater than activation energy, मतलब अगर आपके पास दस हजार मॉलिक्यूल्स हैं तो दस हजार मॉलिक्यूल्स में से सारे के सारे मॉलिक्यूल्स के पास एक्टिवेशन एनर्जी जितनी चाहिए उतनी होगी, ऐसा नहीं होता है। कुछ के पास उसके बराबर होती है, मतलब अगर पाँच सौ की रिक्वायरमेंट है तो सबके पास, जैसे मान के चलो कोई एक पर्टिकुलर कॉलेज है, वहाँ पे एडमिशन के लिए आपको एट्टी परसेंट चाहिए। कई ऐसे बच्चे होंगे जिनके एट्टी से कम होंगे, कई ऐसे होंगे जिनके एग्जैक्ट एटी होंगे और कई ऐसे होंगे जिनके एटी से ज़्यादा होंगे। तो यहाँ पे क्या बात चल रही है कि कोल्यूजन थ्योरी के अकॉर्डिंग अगर रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में जाना है तो उसके पास क्या होना चाहिए, एक्टिवेशन एनर्जी से ज़्यादा एनर्जी होनी चाहिए, बराबर। तो आपके पास कितने मॉलिक्यूल्स होंगे जिनकी एनर्जी एक्टिवेशन एनर्जी से ज़्यादा है, तो ये इतने होंगे, ये फॉर्मूला दिया है कि इतने होंगे भाई। तो ये पर्टिकुलर पॉइंट नोट्स में इंक्लूड कर लेना। इस पर्टिकुलर पॉइंट से आपको वन मार्क क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि how many fraction of molecule possess energy greater than activation energy. बल्कि इसको अपना क्वेश्चन नंबर तेरह भी बना लो। क्वेश्चन मैं बता देती हूँ, इस तरीके से लिखना है आपको, how many fraction of molecules, ठीक है, कितने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे जिनके पास एनर्जी ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू what आप लोगों की एक्टिवेशन एनर्जी। ठीक है, ये डन, ये क्वेश्चन नंबर तेरह है। और उसके अलावा अच्छा, जब तुम्हें एक्टिवेशन एनर्जी का डिफाइन आएगा ना क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, जब तुम्हें एक्टिवेशन एनर्जी का डिफाइन आएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, तो इस पर्टिकुलर डायग्राम को बनाना, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा डायग्राम है, बुक वाले ने बीच में ग्राफ बुक का लुक देने के लिए उसको गंदा कर दिया है। ये इस तरीके से एनर्जी वाई एक्सिस पर और आपके एक्स एक्सिस पर आप प्लॉट कर लीजिएगा रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स जो भी है, ये इस तरीके से दिखा देना, इसको थोड़ा सा और नीचे ले जाके दिखा देना। और रिएक्टेंट और प्रोडक्ट ये जो गैप है इसको कहना है एक्टिवेशन एनर्जी। ये क्वेश्चन नंबर 11 के साथ ये ड्रॉ करोगे, ठीक है। अच्छा, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स की भी एक डेफिनेशन होती है। एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स का मतलब ये होता है कि एक ऐसी स्टेज जहाँ पर ना तो कंप्लीटली, ना तो कंप्लीट तरीके से बॉन्ड्स टूटे हैं और ना तो वहाँ पे कंप्लीट तरीके से बॉन्ड्स बने हैं, वहाँ पे थोड़े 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 बॉन्ड्स टूट रहे हैं और थोड़े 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 बॉन्ड्स बन रहे हैं, है ना। मतलब सब कुछ थोड़ा थोड़ा टूट रहा है, थोड़ा थोड़ा बन रहा है, बेसिकली उसको हम लोग कहते हैं एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स। तो ये रिएक्शन की एक बीच का एक फेज होता है, ठीक है। अच्छा, तो इसको अगर एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स डिफाइन करने को आएगा तो कैसे डिफाइन करोगे? तो आपको डिफाइन करना, ये जो ब्लू कलर की मैं मार्किंग कर रही हूँ, ठीक है, जो ब्लू कलर की मैं मार्किंग कर रही हूँ, इसको बेसिकली हम लोग लिखेंगे वहाँ पर, ठीक है, इसको बेसिकली हमको वहाँ पे लिखना है। और उसके बाद ये ब्लू कलर की मार्किंग ये भी आएगी, ये भी आएगी, और उसमें ये लिखना कि दिस इज एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स, ये हम लोगों का एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है। तो क्वेश्चन नंबर 14 जो तुम बनाओगे उसका क्वेश्चन क्या लिखोगे, डिफाइन एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स, ये आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 14 है। डन, ठीक है, ये इस पेज से मार्किंग खत्म। और उसके बाद टेम्परेचर पे आपकी रिएक्शन किस तरीके से डिपेंड करती है, तो खैर जैसे कि हम तो अपने डे टू डे लाइफ में जानते हैं कि टेम्परेचर बढ़ाने से कई रिएक्शंस की स्पीड बढ़ जाती है। फॉर एग्जांपल अगर तुम आलू उबाल रहे हो, अगर मान लेते हैं गैस को बहुत ही स्लो स्पीड में रख के आलू को उबा, मतलब व्हाट उबालते हैं कि क्या करते हैं, हाँ जो भी है, ठीक है, हाँ उबालते ही हैं। तो अगर आप आलू उबाल रहे हो तो उसको गैस को अगर सबसे लोएस्ट में रखोगे तो टाइम लगेगा, अगर हाई फ्लेम में रखोगे तो जल्दी होगा, राइट। तो मोस्ट ऑफ द रिएक्शंस में टेम्परेचर बढ़ाने से रिएक्शन का रेट बढ़ता है। बट जैसा कि मैंने पढ़ाते वक्त भी बताया था कि हर रिएक्शन टेम्परेचर की वजह से बढ़े ऐसा नहीं होता है। इवन हमने जो अभी आपसे पहले जो प्रीवियस चैप्टर पढ़ा, याद करो solubility, solution and colligative properties, हमने इसका प्रीवियस चैप्टर पढ़ा। उस प्रीवियस चैप्टर में भी मेरी क्या बातचीत थी कि वैसे तो टेम्परेचर बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है, बट हर बार टेम्परेचर बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी बढ़ती है ऐसा नहीं होता, कई बार उल्टा भी हो जाता है, राइट। तो टेम्परेचर से रिएक्शन के रेट का क्या वास्ता है, इसको समझाने के लिए आती है बेसिकली अरेनियस इक्वेशन। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन इस तरीके से आता है, एक्सप्लेन अरेनियस इक्वेशन, ये इस तरीके से क्वेश्चन आ जाएगा। कौन सा क्वेश्चन नंबर है ये? ये क्वेश्चन नंबर 15 है, राइट, इस तरीके से आ जाएगा एक्सप्लेन अरेनियस इक्वेशन। ओके, ये आ गया। अब अगर ये क्वेश्चन आपके पास आया है तो इसका सबसे पहला पॉइंट, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक लिख दोगे, this will be a point number one. Point number two में आपको ये लिखना है कि वेयर के एक रेट कांस्टेंट है, ई ए एक एक्टिवेशन एनर्जी है, आर मोलर गैस कांस्टेंट है, आप उसको यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट भी कह सकते हो, मोलर वर्ड नया लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। टी आपका टेम्परेचर है कैल्विन में, ए प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर है, ये मतलब कौन क्या क्या है वो बताना है। अच्छा, आप वेयर जब लिखते हो तो वेयर के नीचे सारे पॉइंट्स एक के नीचे एक लिखना, मतलब K dash R dash A dash. Book वाला कैसा लिखता है, सीधा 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 लिखता रहता है पैराग्राफ बनाकर। आप वैसा मत करना, अपने आंसर को खूबसूरत बनाओ, ठीक है। अच्छा खैर, और उसके अलावा नेक्स्ट में आप इतना लिखना, अ, दो मिनट, ठीक है। उसके बाद लिखना इसी अरेनियस इक्वेशन का पॉइंट नंबर थ्री ये लिखना, ठीक है, ये पॉइंट नंबर थ्री ये लिखना। अच्छा, पॉइंट नंबर थ्री लेने से पहले ये लिख देना, taking logarithm on both side, ठीक है, taking logarithm on both sides, तो ये पॉइंट नंबर तीन लिख देना। और पॉइंट नंबर चार में ये लिख देना, मैं अभी अरेनियस इक्वेशन को एक्सप्लेन करने वाली स्टेप्स आपको बता रही हूँ, ठीक है। अच्छा, ये लिख दिया पॉइंट नंबर चार, बस खत्म। अच्छा, उसके बाद आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, आ, ये, ये जो पैराग्राफ है, ये पैराग्राफ एक्चुअली आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। इस पैराग्राफ से आपसे सीधे सीधे ट्रू और फॉल्स टाइप के कुछ क्वेश्चंस पूछ लेगा, तो इस पूरे पैराग्राफ के पॉइंट्स को आप नोट्स में मार्क करना। जैसे जो प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर होता है ए, उसकी जो भी यूनिट होगी और जो रेट कांस्टेंट की यूनिट है, ये दोनों सेम हो सकती हैं। वैसे सेम हो सकती हैं अगर रिएक्शन कौन से ऑर्डर की है फर्स्ट। आज की जब हम लोगों ने मार्किंग की थी तो मैंने क्या बात किया था कि जो रिएक्शन होती है, रिएक्शन का रेट और रिएक्शन का रेट कांस्टेंट दोनों की सेम यूनिट हो सकती है अगर रिएक्शन जीरो ऑर्डर है, बराबर। और यहाँ पे ये क्या कह रहा है कि कैपिटल ए की यूनिट और रेट कांस्टेंट की यूनिट सेम हो सकती है अगर रिएक्शन फर्स्ट ऑर्डर है। तो ये अपने नोट्स में लिखना, ठीक है। यूनिट किसकी यूनिट, रेट कांस्टेंट की equal to unit capital A की, फिर ब्रैकेट में लिख देना फर्स्ट ऑर्डर। फिर ऐसा लिखना यूनिट रेट कांस्टेंट की इक्वल टू यूनिट रिएक्शन के रेट की इक्वल टू ब्रैकेट में लिख देना जीरो ऑर्डर, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद मैंने पढ़ाते वक्त भी बताया है कि कैपिटल ए किस चीज को सिग्निफाइज करता है, तो बुक वाले ने भी बताया है यहाँ पे कि कैपिटल ए बेसिकली कितने कोलिजन्स हो रहे हैं, कितने फ्रीक्वेंसी ऑफ कोलिजन्स को इंप्लाइज करता है। ए से क्या समझ में आता है, ए की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। तो यहाँ से आप इस तरीके से क्वेश्चन बना सकते हो।
Significance of capital A, significance of capital A, question number सोलह, significance of pre exponential factor capital A. तो इसका आंसर ये लिखना कि A relate, A give us information about the frequency of collisions, ठीक है, ऑफ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स, ऐसा लिखना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह आपको यही पूछ लेगा कि what is the graphical, यानी how will you determine, ऐसे आएगा, how will you determine, how will you determine, ठीक है, एक्टिवेशन एनर्जी ग्राफिकली, ये इस तरीके से आपको पूछ लेगा, बराबर। अगर इस तरीके से वो आपको पूछता है तो इसका आंसर क्या दोगे? इसका आंसर पहला पॉइंट ऐसा लिखना, according to Arrhenius equation. Arrhenius equation क्या है? K equals to A E raise to the power minus of E A by R T, ये लिखना। फिर इसके नीचे लिखना वेयर, वो पूरा का पूरा कि के क्या है, ए क्या है, ई ए क्या है, आर क्या है, टी क्या है, पूरा लिखना। पॉइंट नंबर बी इसी को बनाना, ये जो अपना पॉइंट नंबर थ्री है ना, यही अपना पॉइंट नंबर बी बनेगा। पॉइंट नंबर सी ये पॉइंट नंबर चार को बना देना। अच्छा, और उसके बाद लिखना पॉइंट नंबर डी में ये लिखना, ठीक है। और उसके बाद पॉइंट नंबर ई में आप ये ग्राफ बना देना, और इसी ग्राफ के बाद पॉइंट नंबर एफ ये लिखना, स्लोप is equals to इतना, ये पॉइंट नंबर एफ। और पॉइंट नंबर जी क्या बना देना कि Y intercept equals to log base ten equal to, तो ये इस तरीके से ग्राफिकल डिटर्मिनेशन एक्टिवेशन एनर्जी का हो गया। अच्छा, एच में क्या लिखोगे, from a slope of the line, मतलब जो भी आप ग्राफ बनाओगे activation energy can be determined, ठीक है, ये हो गया पॉइंट नंबर एच। इस तरीके से तुम ग्राफिकल एनालिसिस कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, बाकी एक बातचीत ये याद रखेंगे थोड़ा सा, ये आपको एमसीक्यू में पूछी जा सकती है कि अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो रिएक्शन का रेट इंक्रीज होगा कि नहीं होगा, राइट। तो ये याद रखना कि टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो रेट ऑफ रिएक्शन भी इंक्रीज होगा। इस पर्टिकुलर पॉइंट को अपने नोट्स में लिख लेना। दिस इज क्वेश्चन नंबर सत्रह। अब क्वेश्चन नंबर अठारह देखो इस तरीके से आ सकता है, शो that, ठीक है, show that with increase in temperature, with increase in temperature rate of reaction increases, ऐसा। तब क्या लिखोगे? तो ऐसे में क्वेश्चन नंबर अठारह में आंसर नंबर सत्रह पूरा का पूरा लिख देना। जैसा मैंने अभी आंसर नंबर सत्रह तुम्हें ग्राफ के थ्रू समझाया है ना, पूरा का पूरा उसको वैसे का वैसे ही उठा के छाप देना, ठीक है, पूरा का पूरा उसको उठा के छाप देना। अच्छा रुको, पूरा लिखने की नीड नहीं है, हाँ ठीक है, लिख देना पूरा का पूरा। उसके बाद पूरा उसमें टोटल कितने पॉइंट्स हैं, एच पॉइंट्स हैं, तो आप एच पॉइंट्स तक पूरा का पूरा आंसर वैसे का वैसे ही लिख दो। प्लस इसमें एक पॉइंट और लिखना, कौन सा, यही कि इक्वेशन 6.18 कहाँ है भैया, ये ये इक्वेशन ठीक है, ये इक्वेशन से समझ में आता है ये वाला, मतलब बेसिकली जो नीचे की लाइन है, फिर लिख देना कि देयरफॉर करके वो शो हो गया करके कि वो डिपेंड करता है। फ्रॉम अबोव इक्वेशंस ऐसा लिखना, फ्रॉम अबोव इक्वेशंस, या ऐसा लिखना फ्रॉम अरेनियस इक्वेशन, बस खत्म। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 में आएगा ये इस तरीके से, हाउ विल यू डिटरमाइन। वैसे ये इस क्वेश्चन के आने की प्रोबेबिलिटी कम होती है, इस पे न्यूमेरिकल्स ज़्यादा आते हैं। How will you determine activation energy at two different temperatures, ठीक है, इस तरीके से आपको क्वेश्चन आ जाएगा। दो डिफरेंट टेम्परेचर पे एक्टिवेशन एनर्जी को डिफाइन करिए, तब क्या करेंगे बताओ। ठीक है, तो बस कुछ नहीं करना है, ये जैसा का ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक पॉइंट नंबर वन, फिर पॉइंट नंबर टू यहाँ से लेके यहाँ तक आएगा, ठीक है। उसके बाद पॉइंट नंबर तीन में ऐसा लिख देना सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन वगैरह वगैरह, ये सब्ट्रैक्ट कर लेना, कॉमन वॉमन निकाल लेना, और ये पॉइंट नंबर चार। So this will be a question number nineteen. अच्छा और भी बच गया है क्या? खैर अभी आगे की और मार्किंग बच गई है, छोटी सी है, ज़्यादा तो नहीं है, बट, uh, इस वाली मार्किंग को हम अब कल कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि मेरे को स्टार्टिंग में भी वो इंस्टेंटेनियस वगैरह की मार्किंग करानी थी, तो ग्राफिकल डिस्क्रिप्शन से लेकर वो जो पुराना जो थोड़ा बहुत बाकी रह गया है, ये मार्किंग हम कल कर लेंगे। और टेक्स्ट बुक में भी कई क्वेश्चंस की मार्किंग देखनी पड़ती है ना कि ये क्वेश्चन तो लिखने की नीड नहीं है, ये तो देखो मैंने ही करवा दिया, या फिर ऐसा बताना पड़ता है कि ये वाला क्वेश्चन टारगेट से लिख लो, क्योंकि आप खुद तो कभी किताब को पलट के देखने वाले हैं नहीं, बराबर। फिर बाद में आएगा ये तो आउट ऑफ द सिलेबस था क्वेश्चन, बाद में पता चलेगा ये तो यही एक्सरसाइज के पीछे का सवाल था। तो इस पर्टिकुलर चीज़ की मार्किंग का हम लोग एक थर्ड पार्ट भी कर लेते हैं, अ, अगले दिन, ठीक है। फिलहाल इस चीज़ को यहाँ रोकते हैं। अभी जो नेक्स्ट चैप्टर हमारा स्टार्ट होगा that will be elements of group number सोलह, सत्रह, अठारह। सोचो तुम्हारे लोग कितने लकी हो जो पुरानी बुक्स जाती थी, इवन मैंने जिन बुक्स को पढ़कर ट्वेल्थ बोर्ड्स का एग्जाम दिया है, खैर मैं कोई ज़्यादा पुराना पीस नहीं हूँ कि अरे मैडम आपने तो गुजरे ज़माने में पहले दिया था, ऐसा नहीं है। उसमें आपको ग्रुप नंबर तेरह से पढ़ना पड़ता है, पूरा ग्रुप नंबर अठारह तक, पूरा का पूरा, ठीक है। लेकिन इस बार उन्होंने क्या किया, इलेवेंथ की बुक में तेरह, चौदह, पंद्रह, इसको ग्रुप नंबर तेरह, चौदह, पंद्रह को इलेवेंथ की बुक में डाल दिया, और ग्रुप नंबर सोलह, सत्रह, अठारह को उन्होंने ट्वेल्थ की बुक में डाल दिया। मतलब काफ़ी बर्डन कम कर दिया ट्वेल्थ बोर्ड्स के बच्चों पर, बिकॉज इस चैप्टर पे काफ़ी वेटेज होता है ग्रुप नंबर सोलह, सत्रह, मतलब पी ब्लॉक बेसिकली इसको कहते हैं। लास्ट ईयर तक इस चैप्टर का नाम होता था पी ब्लॉक केमिस्ट्री, इस बार ग्रुप सोलह, सत्रह, अठारह ऐसा नाम दिया है, बट बेसिकली पी ब्लॉक है। इस पे बहुत ज़्यादा वेटेज होता था, बट ये चैप्टर कैसा है, बहुत ही प्रेशर क्रिएट करता था, हेक्टिक चैप्टर था।
इसके हेक्टिक होने का एक ही रीजन था, इसमें यार डेरिवेशन कुछ नहीं है, रट्टा मारने की चीज़ अथा है। तो कैसा होता है कि जिस स्टूडेंट का एम रट्टा मारना नहीं है, जो समझ समझ के काम कर रहा है, उसको इस चैप्टर में थोड़ी सी तकलीफें आ जाती थी कि अरे क्रेनेलाइट का फॉर्मूला रटो, चिल्स पेरेट का फॉर्मूला रटो, ये करो वो करो। बहुत सारी चीज़ें लॉजिकल हैं अगर आपने इलेवेंथ क्लास की पीरियोडिसिटी पढ़ी है तो, अगर आपने इलेवेंथ क्लास की केमिकल बॉन्डिंग पढ़ी है तो ठीक है, तो काफ़ी चीज़ें लॉजिकल है। बट फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा लिटरेचर टाइप का चैप्टर हो जाता था, बहुत ज़्यादा लिटरेचर, मतलब theory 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 theory, तो चिढ़ मचती थी इनडायरेक्टली इस चैप्टर को करने से। तो मैंने जब ट्वेल्थ बोर्ड दिया था ना, तो मैंने तो इस चैप्टर को स्किप कर दिया था, मैं नहीं पढ़ के गई थी। ऐसा नहीं कि मुझे ये चैप्टर आता नहीं था, अगर इसमें से कोई लॉजिकल क्वेश्चन आ जाता, जैसे इस टाइप का कोई लॉजिकल क्वेश्चन आ जाता कि इसको एसिडिक स्ट्रेंथ के हिसाब से अरेंज करो, तो मैं उन लोगों में से नहीं थी कि मैं रट्टा मार के गई हूँ कि अच्छा एच एफ छोटा है एच आई बड़ा है। पूरी इलेवेंथ क्लास की ये मेंस का पेपर क्वालिफाई किया तो मेरे को डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आती थी। बट अगर कोई ये बोलेगा रिएक्शन लिखो, जैसे कि मान लेते हैं ये देखो S E O three H two O से रिएक्ट करके ये बनाएगा, मुझे ये याद करने में बहुत जान पे आता था, तो मैंने इनडायरेक्टली इस चैप्टर को छोड़ ही दिया था। खैर बट अभी तो ये काफ़ी चीज़ें रिड्यूस कर दी हैं इन्होंने, ज़्यादा आपके सिलेबस में कुछ है ही नहीं, और जो है वो उतना गंदा नहीं है कि पढ़ने में एक इंसान को तकलीफ आए। हाँ, जो पार्ट आपको ऐसा लगता है पर्सनली कि नहीं मुझे ये पार्ट रिएक्शंस को यार याद रखना मुझे अच्छा नहीं है, मैं रिएक्शन याद करने जाता हूँ तो बाकी बचा हुआ चैप्टर मेरा भूल जाता हूँ, इससे बेटर है कि जो याद नहीं हो रहा उसको रहने दो। और जो चीज़ याद नहीं होती है उसको याद करने का एक ही बेस्ट तरीका होता है, फ्रॉम now onwards जो चीज़ याद नहीं हो रही है उसको लिख कर दीवार पे चिपका लो, दिन में बस एक बार उसको गो थ्रू कर लो या किसी डायरी में लिख लो, उसको बस एक बार दिन में गो थ्रू कर लो और रोज गो थ्रू करते जाओ। जैसे अपन कई लोग सुबह उठकर कोई आरती गाता है, कोई लेट से हनुमान चालीसा पढ़ता है, कोई दुर्गा चालीसा पढ़ता है, what ever there religious, जो भी रिलीजियस प्रैक्टिस वो करता है, तो ऑटोमेटिकली देखना वो चीज़ आपको याद हो जाती है, गाने याद हो जाते हैं। खैर तो ऐसे केस में ये किसी भी चीज़ को अगर आप बार बार सुनते हो, बार बार देखते हो, तो वो नहीं याद होने वाली चीज़ें भी आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाती हैं। तो ऐसे में इस चैप्टर में आपको भी हम लोग मंडे से यही चैप्टर स्टार्ट करेंगे, मंडे ट्यूसडे से। तो जो भी आप इस चैप्टर में पढ़ो, अगर आपको लगे कि अरे ये मेरे को याद नहीं हो रहा है, तो उसको आप लिख कर रखो डायरी में, आप गो थ्रू करो बस उतने पार्ट को रोज, अपने आप देखना एग्जाम आते आते आपको ये चैप्टर याद हो जाएगा। दूसरी चीज, इस चैप्टर को वो इंसान बिल्कुल नहीं समझ सकता जिसके इलेवेंथ का गड्ढा है पीरियोडिसिटी में और केमिकल बॉन्डिंग में, ठीक है। ये दोनों चीजें आपको इलेवेंथ क्लास की आनी चाहिए। तो जब हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो हम, मेरे को अगर कोई भी टॉपिक पढ़ाना होगा टेक्स्ट बुक से, तो पहले मैं एक दिन प्रायोरली देख लूंगी कि अच्छा हाँ मेरे को ये टेक्स्ट टॉपिक पढ़ाना है, तो मैं उस टॉपिक से रिलेटेड इलेवेंथ का कौन सा वीडियो तुम्हारे काम में आ सकता है वो मैं तुमको पहले ही शेयर कर दिया करूंगी।
फिर उसके बाद ये टॉपिक पढ़ाऊँगी। सो देयरफॉर इस चैप्टर को पढ़ने में हमें थोड़ा वक्त लगेगा, क्योंकि इलेवेंथ को थोड़ा थोड़ा पढ़ाते हुए फिर इस चैप्टर को पढ़ाना है और ये चैप्टर बड़ा भी है। और जो टॉपिक ऐसे रहेंगे कि यार इसका तो इलेवेंथ से कोई वास्ता नहीं है तो डायरेक्ट डायरेक्ट हम आगे बढ़ेंगे। इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना भी आना चाहिए इस चैप्टर में। तो अगर किसी को रेडॉक्स का ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं वो नहीं आता है तो उसको यहाँ पे इस चैप्टर में दिक्कत हो सकती है। तो देख लो भाई कितना बड़ा चैप्टर है ये, ठीक है। तो इसको पढ़ते हैं क्योंकि लास्ट मोमेंट के लिए रखना ठीक नहीं है, पढ़ पुढ़ा के ख़त्म करते हैं। उसमें याद रखना तुम्हारी मेहनत ज़्यादा रहेगी, क्योंकि जिन्हों को इलेवेंथ क्लास की केमिकल बॉन्डिंग या पीरियोडिसिटी नहीं आती उनको बहुत तकलीफ होगी। हाँ, अगर आप साथ साथ में मैं जैसा बताती जा रही हूँ कि अच्छा आज ये पढ़कर रखना, कल हमें इस चीज़ की नीड पड़ सकती है, तो उन्हें सीरियसली पढ़कर रखना, मस्ती मजाक मत करना। मैं कल कुछ वीडियो शेयर करूंगी ताकि जब हम लोग परसों नरसों से जब ये चैप्टर स्टार्ट करें तो तुम्हें थोड़ा और ईज आउट हो। मैंने बहुत सारे शेयर भी किए थे, अब जिन्होंने देख लिए हैं वेल एंड गुड, जिन्होंने नहीं देखे उनका कुछ नहीं किया जा सकता। कल मैं और शेयर करूंगी, परसों और शेयर करूंगी, ताकि जब इस चैप्टर को मैं पढ़ाऊँ तो तुम्हें तकलीफ ना हो, ठीक है। और ये तो चैप्टर खैर हम पढ़ चुके हैं, डी एंड एफ ब्लॉक वाला चैप्टर तो हमारा ऑलरेडी डन है। इसमें I think मैंने डी ब्लॉक तक पढ़ा दिया था, एफ ब्लॉक मेरा बाकी रह गया था, ठीक है। डी ब्लॉक मैं पढ़ा चुकी थी पूरा, ये रिएक्शन वगैरह भी मैंने पूरा पढ़ाया था, chemical properties of K M N O four etcetera etcetera. But हाँ, एफ ब्लॉक मेरा बाकी रह गया था, तो एफ ब्लॉक मुझे पढ़ाना होगा, ठीक है, वो मैं पढ़ा दूंगी, ज़्यादा बड़ा नहीं है एफ ब्लॉक। और इवन जो पुरानी सिलेबस की किताबें होती थी उसमें मेटलर्जी करके एक और चैप्टर होता था, महासरदर्द, बाप रे बाप, मतलब उसमें भी यही थ्योरी रिएक्शन थ्योरी रिएक्शन, वो भी महापकाऊ चैप्टर। तो इस बार देखो तुम्हारी बुक वालों ने कितना सिलेबस रिड्यूस कर दिया है, कोविड की वजह से नहीं, बुक का सिलेबस ही रिड्यूस कर दिया है, पूरा मेटलर्जी को ही हटा दिया। और मेटलर्जी के नाम पे मात्र चार पन्ने हैं तुम्हारी बुक में। वही आपको सोचो कहाँ चालीस पन्ने का चैप्टर और कहाँ चार पन्ने। तो सिलेबस लास्ट ईयर या पुराने सिलेबस की अपेक्षा बहुत रिड्यूस्ड है, हद से ज़्यादा रिड्यूस है। मतलब अगर मैं जज करूँ थर्टी फोर्टी परसेंट सिलेबस उन्होंने कम कर दिया है। मेटलर्जी को हटा देना, पी ब्लॉक को कम कर देना, ठीक है, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ को हटा देना, उसके जगह थोड़ा सा नैनो टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवा देना, माइंस वाले चैप्टर्स में से बहुत सारी चीज़ों को रिड्यूस कर देना, बहुत कुछ रिड्यूस किया है, बहुत कुछ। और हर चैप्टर में से कुछ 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 टॉपिक्स हटा दिए गए, थर्मोडायनेमिक्स में से बहुत कुछ हटाया है, राइट। तो देखिए तो सिलेबस अच्छा खासा रिड्यूस हो गया है। तो ऐसे में मार्क्स को बोर्ड एग्जाम्स में स्कोर करना ज़्यादा आसान है एज कंपेयर टू the दोस्त जिन्होंने पहले पढ़ के स्कोर किया था। बस थोड़ा ध्यान से पढ़ने की नीड है।
तो अभी हम लोग आगे की जो क्लासेस करेंगे, उसमें हम साइमल्टेनियसली दो चैप्टर पढ़ने वाले हैं। एक P block because P block extremely slow space में जाएगा। उसमें क्योंकि मैं बता चुकी हूँ, मुझे इलेवेंथ को कवर करते हुए ट्वेल्थ को पढ़ाना है ताकि तुम्हें समझ में आए रिदम बैठे कि अच्छा क्या हो रहा है। नहीं तो ये चैप्टर समझ ही नहीं आएगा और तुम्हें लगेगा बहुत कठिन है। ठीक है? दूसरी चीज़, अगर इस स्लो पेज में मैं पढ़ाती हूँ तो पी ब्लॉक को मुझे कंप्लीट कराने में एक महीना लग जाएगा, जो कि बेकार है। लोग इसको तीन या चार दिन में पढ़ा के ख़त्म कर देते हैं राइट तो ऐसे केस में हम लोग पी ब्लॉक के साथ साथ ऑर्गेनिक का भी एक चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है? खैर, जो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री है, वो तो मैं आपको पहले ही सिखा चुकी हूँ, एक गुजरे ज़माने पहले। तो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री तो मुझे सिखाने की नीड नहीं है, ये चैप्टर हमारा हो चुका है। तो इसके बाद हम साथ ही साथ में साइमल्टेनियसली ऑर्गेनिक स्टार्ट करेंगे दैट इज़ हेलोजन डेरिवेटिव्स ताकि मुझे दुख कम हो कि यार एक महीना मैंने पी ब्लॉक को ले लिया, मेरा एक ही महीने में एक ही चैप्टर हुआ, ताकि मैं एक महीने बाद जब देखूँ अच्छा मैंने क्या टारगेट अचीव किया तो मेरा पी ब्लॉक भी डन हुआ है, मेरा हेलोजन डेरिवेटिव्स भी डन हुआ है, ठीक है? So that will be our working plan for the next month next upcoming month from the next week probably तो यहाँ पर इस चीज़ को ओवर करते हैं, कल के दिन एक और हम लोग मार्किंग कर लेंगे so that we can say that our chemical kinetics is completely finished from marking to all things हाँ उसकी न्यूमेरिकल प्रैक्टिस तो खैर चल ही रही है। अभी जब तक उसकी न्यूमेरिकल प्रैक्टिस चल रही है, चलने दो। मतलब जितने टॉपिक्स हैं, जितने जितने सॉल्व एग्जाम्पल हैं, जितने अनसॉल्व हैं, कुछ मेरी तरफ़ से हैं।